नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर हमारे YouTube channel में आप लोगों का हार्दिक स्वागत है। लेटेस्ट अपडेट निकल के आई कि सरकारी कर्मचारियों के लिए अच्छी खबर आ गई है। फिटमेंट फैक्टर को मिली मंजूरी, हो गया है कंफर्म। दोस्तों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सरकार केंद्रीय कर्मचारी के फिटमेंट फैक्टर में बढ़ोतरी करने की घोषणा जल्द कर सकती है। तो दोस्तों, हम आपको सब डिटेल में बताएंगे। अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी बजा दीजिए ताकि गवर्नमेंट या पेंशन से संबंधित जितनी भी न्यूज आती है उनकी नोटिफिकेशन आप लोगों के पास तुरंत पहुंच के। तो करते वीडियो को स्टार्ट बिना किसी देरी के। दोस्तों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सरकार केंद्रीय कर्मचारी के फिटमेंट फैक्टर में बढ़ोतरी करने की घोषणा जल्द कर सकती है। मीडिया रिपोर्ट की माने तो यह कंफर्म हो गया है कि सरकार फिटमेंट फैक्टर को मंजूरी देगी और सरकार का ध्यान फिटमेंट फैक्टर को बढ़ाकर न्यूनतम बेसिक सैलरी को अठारह हजार रुपये से छब्बीस हजार रुपये करने पर है। केंद्र सरकार के कर्मचारी संघ लंबे समय से फिटमेंट फैक्टर को दो दशमलव पाँच सात गुना से बढ़ाकर तीन दशमलव छह आठ गुना करने की मांग कर रहे हैं ताकि न्यूनतम वेतन अठारह हजार रुपये से बढ़कर छब्बीस हजार रुपये हो जाए। अगर मीडिया रिपोर्ट की माने तो कर्मचारी यूनियन का कहना है कि सरकार कर्मचारियों की मांग को नजरअंदाज नहीं कर रही है। कैबिनेट सचिव और कर्मचारी यूनियन की मुलाकात पहले ही हो चुकी थी। इस मुलाकात में एसोसिएशन को आश्वासन दिया गया था कि फिटमेंट फैक्टर की तरफ सरकार ज्यादा ध्यान दे रही है। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक केंद्रीय कर्मचारियों की इस डिमांड पर सरकार काफी समय से विचार कर रही है ताकि चुनाव के बाद आचार संहिता लागू है तो इसके कारण देरी हो रही है। ऐसी उम्मीद है कि होली के तोहफे के तौर पर कर्मचारियों का फिटमेंट फैक्टर बढ़ाया जाएगा। दोस्तों, केंद्रीय सरकार फिटमेंट फैक्टर को बढ़ाती है तो केंद्रीय कर्मचारियों के वेतन अपने आप बढ़ जाएगा। फिटमेंट फैक्टर केंद्र सरकार के सभी कर्मचारियों के बेसिक वेतन तय करता है। फिटमेंट फैक्टर को आखिरी बार 2016 में बढ़ाया गया था, जिससे कर्मचारियों का न्यूनतम वेतन छह हजार रुपये से बढ़कर अठारह हजार रुपये हो गया था। फिटमेंट फैक्टर में संभावित बढ़ोतरी से न्यूनतम बेसिक सैलरी छब्बीस हजार रुपये हो सकती है। अभी न्यूनतम बेसिक पे अठारह हजार रुपये है, जो कि बढ़कर छब्बीस हजार रुपये हो जाएगी। यानी सरकारी कर्मचारियों के बेसिक वेतन पे सीधे आठ हजार रुपये का फायदा होगा। अगर बेसिक पे अठारह हजार रुपये है तो छब्बीस हजार रुपये हो जाता है तो महंगाई भत्ता भी अपने आप बढ़ जाएगा, क्योंकि दोस्तों महंगाई भत्ता बेसिक वेतन के इकतीस प्रतिशत के बराबर है। डीए का कैलकुलेशन डीए की दर को बेसिक पे से गुना करके निकाला जाता है, यानी बेसिक वेतन बढ़ने से अपने आप महंगाई भत्ता भी बढ़ जाएगा और बेसिक वेतन से सीधे आठ हजार रुपये महीना और छियानवे हजार रुपये सालाना का इजाफा होगा। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।